असलाम लेकों मिस्टर एंड, I am your teacher Miss Zareen Anees, Today I explain you exercise 10.2 question number 1, question number 1 जो मैं आपको पहली explain कर चुकी हूँ, मैं सिर्फ आपको दिखा रही हूँ कि इस exercise में question number 2 जो है उसमें भी bisection ही करना है, लेकिन हमारे SO laws में divide the line segment to 4 parts है, जिसका पहला question की में video आपको upload कर चुकी हूँ, 8 cm का, आज मैं आपको 9 cm की division 4 sections में explain करूगी, start करते हैं, जो next question मैं आपको करवाँगी, वो करवाँगी line segment 9 cm का, तो मेरे पास line 9 cm की line segment की line segment खिशने के लिए एक scale है, look at this, this is scale, okay, हम measurement करते हैं, exactly 9 cm की, देखिए 9 cm यहां तक है, okay, और यह 0 cm, 0 से 9 cm की हमने line draw कर ली, यह एक line segment है, okay, 0 से 9 cm की, next हमारा क्या step होका, हम इसको नान दे देंगे, a, b, हमें actually पता है, यह 9 cm की line segment है, अब हम अपना compass जो हमारा set है, look at this compass हमारा बिल्कुल set है, अब हम अपना compass open करेंगे, हमारा compass exactly 9 cm तक open होना चाहिए, एक आक हमने उपर लगाया, और एक आक नीचे, okay, next हम क्या करेंगे, a से, b तक, line segment की measurement कर देंगे बाद, एक आक उपर लगाएंगे, और एक आर्क नीचे, then we will join the intersecting point of upper arc and lower arc, okay, okay students, look at this, यहाँ पर हमने इस intersecting point से इस intersecting point को मिला लिया, अब हम measurement करेंगे, यह हमारा center point हो गया, o, okay, हम measurement करने स्टार्ट करते हैं, 0 पे रखते हैं, यह exactly 4.5 cm आ रहा है, look at this, बड़े segment और यह line, अब हम क्या करेंगे, अपनी पास को ओ पे रखकर, ए तक open करेंगे, उपे रखा, ए तक open करा, एक आख उपड लगाया, एक आख नीचे, एक आख इस तरफ लगा लिया, और एक आख किदर, नेक्स्ट हम बी पार रखेंगे, या ए पार रखेंगे, अप टू आस, और हमारा ओतक open था, हमने अपने दोनों आर्क को इंटरसेक्ट कर दिया, ए पे रखेंगे, चेक भी कर लेंगे, ओ तक open रही आईस, अब इस इंटरसेक्ट इंटरसेक्ट इंक पॉइंट को, अप पर इंटरसेक्टिंग पॉइंट से मिला लेंगे, लेंगे, उके, मिला लिया, इस पोइंट को इस पोइंट से मिला लिया, अब हम मेजर्मेंट करेंगा, मेजर कर रहे हैं, यह देखिया, 2.2 और 3 के तकरीबन बीच में, एक हमाई साइन सेगमें 9 सेंटी मिटर की है, और यह यहाँ पर यह 4.5 आ रहे है, और यह 4.5 का अधा हो रहा है इट में हमारे line segment exactly 4 parts में divide हो चुकी है हम यहाँ पर लिखेंगे B यहाँ पर already O लिखा वा है P भी लिखा वा है तो अब हम B को C कर देंगे D याँनि A C line segment C O के बराबर है O D के बराबर है और D P के बराबर है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को जरूर लाइक करें यह चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी चैनल के साथ पने रहें Thank you